इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ तो चलिए जादा समयना लेते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं देखे वीडियो में देटा लूइट सेटर करने के लिए आपको चले जाना अपने फॉन के सेटिंग में फिर इसमें आपको एकॉप्षन मिल जाएगा दोस्तों मोबाल नेटवर्क का या दोस्तों सब्सक्राइए अगर कोई दूसरा मोडल होगा तो आपको यहां पर कुलिक करना है फिर इसमें देखिए आपको एक option मिल जाएगा दोस्तों यहां पर जो है डाटा ट्रैफिक मैनेजमेंट का या दोस्तों आगर आपका कोई दूसरा मोडल होगा तो दोस्तों उसमें यहां पर क्लिक करेंगे तो यहां देखिए आपको मिल जाएगा डेटा यूजज लिमिट का आप यहां पर क्लिक करेंगे तो दोस्तों होगा क्या कि हैं आपका दोस्तों यहाँ डेली data user limit वाला setting बन तो आप यहाँ पर क्लिकरकर करने के लिए आप यहाँ डेली data limit पर क्लिक करेंगे और उसकी बाद आप यहां से सेट करेंगे कि आप कितने data को यक दिन में यूज़ करना चाहते हैं अगर आप चाहते हैं तीन सो तीस एंबी पचास एंबी या दोस्तों अगर आप इसे ज्यादा करना चाहते हैं तो आप यह कस्टम पर क्लिक करेंगे और फिर आप जितना भी डेटा हर दिन यूज़ करना चाहते हैं तो वह आप यहां पर डाल देगे जैसे दोस्तों मुझे एक जीवी करना है तो हम यहां पर एक डाल देंगे और उसके बाद दोस्तों हम यहां पर क्लिक करेंगे और यहां से जीवी को स्लेट करके confirm पर click कर देंगे तो आप देख सकते हैं हमारा data limit जो है 1GB set हो गया है और दोस्तों इसे क्या होगा कि दोस्तों हम जैसे हैं अपने mobile phone में 1GB data को यूज कर लेंगे तो उसके बाद दोस्तों हमें जो है notification मिल जाएगा और दोस्तों आपको यहाँ एक option मिल जाएगा operations one the limit has been accident का तो जब आप यहाँ पर click करेंगे तो आप यहां से set कर सकते हैं कि दोस्तों जब आपका data limit जो है complete हो जाए तब आपको क्या मिलना चाहिए अगर आप सिर्फ यह चाहते हैं कि हमें notification मिले तो आप यह only notify को select करेंगे और अगर आप यह चाहते हैं कि दोस्तों हमारा mobile data भी बंद हो जाए और दोस्तों हमें notification भी मिल जाए तो आप यहां से disconnect and notify को select कर लेंगे तो इस तरीके से आप जो है बीवो की मौईफोन में आप जो है daily data limit set कर सकते हैं वीडियो पसंद आया है लाइक करके च जरूर कर दिजिएगा